हेलो इस्टुडेंट वेलकम तो पिव्यार स्टडी मैं राज कुमार आपकी सीटेट मैथमेटिक्स के साथ आज आप देखेंगे पार्ट नमबर 11 क्लास थोड़ी छोटी होगी लेकिन आज कुछ जादा होंगे क्योंकि आज हम एक स्पेसल रूप से आपके लिए वीडियो ब होल और यहां पर क्या लगा 0.4 देखो मैं सवाल एक बार फिर से मिला लेता हूं यहां पर लगा है क्या 4 नहीं यहां पर यार 6 लगा है यही मैं कंफ्यूज था ठीक है यह कुश्चन है अब ध्यान से देखो एक बात मुझे बताओ कि 32 को हम 2 की घात के रूप में क्या है आपको पता है पांच लगा दें ना करके देख लो दो दूना चार दूना आट दूना दूना बत्तिस तो भाईया यहां पर अगर आप ध्यान दो पांच पर दसमलो है कि तो हम इसको क्या लिख सकते हैं इसको 0.2 और इसको भी आप चेंज कर सकते हो चुकि 0.6 का बात आ क्या है Rs. सबस्यां आप अब क्या होगा अब एक बात ध्यान दो कुछ इसमें हो रहाए का गरब्डबढ हो रहा है वो ये हो रहा है कि 2 की घाथ 5 तो हम सिर्फ 32 की जगा लिख सकते हैं सिर्फ 32 की जगा तो 2 की घाथ 5 तो पहले कर लो न जार इसको अटाओ पहले ये तो उपर की घाथ है ये तो 32 के भी उपर है न तो पहले इसको 2 की घाथ 5 लगाओ इतना ठीक है आप देखो तीन बटा पांच तो इसकी जगा पे मैं लिखूंगा ना ये ठिक अब भाईया ये जीरो पॉइंट टू इसकी घात देखो ये पांच है ये तीन बटा पांच है आपको पता है कि गुड़ा करने पे क्या होता घाते जुड़ती हैं जुड़ती हैं कि घड़ती हैं क्या होगा लेकिन यहां पे जब गुड़ा होगा दोनों का अलग अलग तब ना ये तो घात के उपर घात है तो गुड़ा होगा तो सिंपल सी बात है ये पांच गुड़ा तीन बटा पांच पांच से पांच कट गया मतलब final में 0.2 का whole cube आया अब यार ऐसे देख लो 2 का cube 8 होता है एक अंक पर दसमलो है तो 3 बार cube होगा तो 3 अंक पर हो जाएगा यानि 0.008 आएगा इसका answer final में अगर आप option देखोगे भाई साहब तो C वाला साही होगा है ना कितना आसान कितना कम समय में आ गया ना देखो concept शिख लो आप लोग tricky math में आपको अलग से दिखा दूँगा जिसमें सिर्फ trick बताऊंगा तो आप कहोगे नहीं आप trick मत बताईए आप regular पढ़ाईए क्योंकि trick याद नहीं रहता एक्जाम में इस वज़ा से आप अगर concept याद करोगे तो जो मैं आपको solve करके बता रहा हूं तीन मिनट में आप इसे एक मिनट में कर लोगे हाँ तीन मिनट वाला आप एक मिनट के अंदर कर लोगे देखे अगला सवाल आपके सामने आ चुका है आपकी time की हम बिलकुल पूरी परवाह करते हैं इस वज़ा से हम सोचते हैं कि आप कम समय में ज्यादा सवाल कर जाएं देखे अंडर route में है इसको देखके घवराना नहीं option इसी में से कोई होगा हम इसको simple में एक बार calculation मदलव simplification करेंगे देखो कैसे यहां पर देखो इसको सभन को देखो जितने नंबर है इनको हम क्या कर सकते हैं इनको हम तोड़ सकते हैं तो हम इसी करम में लिख सकते हैं आपको पता है कि यह 9 गुड़े 3 लिख सकते हैं क्या लिखेंग नौड़े 3 क्या वर्गमूल के रू नंबर नहीं होगा तो हम इसे नौ गुड़ा तीन लिख सकते हैं इसमें दो फॉर्टी एट को हम लिख सकते हैं भाई सहब इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं न और आगे जगा नहीं हमारे में तो हम प्लफ नीचे कर लेंगे इधर बाइगल में जो करना है इसको हम लिख सकते हैं उन्चास गुड़ा तीन क्यूं नो त्रिक 27 के साथ हांसी लाया दो और नो चुछ गड़बर हो जाए गयार कितना होगा आप लोग बताओ जल्दी से यह उन्चास नहीं हो पाएगा उन्चास नहीं होगा क्या 147 है ना नो त्रिक 27 और तीन चुक बार दो चौदा ठीक तो है मुझे कुछ गड़बर लग रहा था ठीक है अब देखो क्या होगा अब यह होगा नीचे यहां फे हम अगला लाइन में चलेंगे हमें पता है कि इसका जो वर्गमूल है नौ का वो तीन हो जाएगा और तीन का आप गुड़ा कर दोगे चार में तीन बारा हो जाएगा आप कोई छोटे बच्चे तो आप हो नहीं यह अंडरूर तीन अकेल्ल बच जाएगा यह कहानी देखो क्या से क्या हो रही है ध्यान से देखो प्यार से देखो और देखते रहो हां अगे का होगा भाईया जुड़ जाएंगे प्लस-प्लस 12-19-19 से घड़ जाएगा कितना आ जाएगा 11-23 आंसर है कहीं का हां आप्शन नमबर डी राइट ओके इ नहीं भी अगर कुछी भी थोड़ा सा गड़बड होता हो तुरंसा ही हो जाएगा ठीक है जल्दी करिए देखिए दो सवाल हो चुके 5 मिनट में 5 मिनट में एक सवाल अगला सवाल ध्यान से देखिए वीडियो को पूरा देखना वाई कोई भी बच्चे इस क्लास को छोड कचिन है तेना पां सेबन एसकुएर भी सी का क्यूब कमान क्या होगा इसको सिंपलिफिकेशन करोगे इसमें से कौन सा आप्शन सा ही होगा बहुत सिंपल सा है देखने में काफी डर्ट लग रहा है बहुत ही भयानक लग रहा यह चलो देखो इनको उतार लो जैसे हैं जैस पावर फोर हमें पता यह भाग में है गुड़ा में होगा ती यह पलट जाएगा आप सब को पता यह पलट जाएगा मैं कुश्चन एक बार फिर से मिला लेता हूं यह दस बटा 27 यार यह पांच बटा मैं इसको सिंप्ली आपको दिखा देता हूं क्या होगा यह पलट जाएगा तो 27 बटा 10 और यह देखो आप ध्यान देना 27 बटा 10 भाई यह पलटेगा तो यह सब नीचे आ जाएगा चूकि यह उपर है जो यह वाला है तो इससे आप चाहे तो ऐसे लिख लो समझने के लिए इन्टू एक आई स्क्वाईर वी और सी का क्यूब यह तो उपर लिख दो कर तो गड़बड हो जाएगा सबसे पहले तो हम क्या करेंगे नंबर का हिसाब करेंगे नंबर का हिसाब में हम कई तरह से कर सकते हैं जैसे देखो 9 से यह काड़ दो 9.31 सब ताइस चूकि वो उपर है अब यह तीन बचाना इसको काड़ दो 3 एक कम 3 तीन बचे 15 फहले गिंती गिंती का हिसाब कर लो भाई 5 से 5 कड़ गया यह 5 कड़ गया एक उपर एक नीचे सब साफ हो गया तो गिंती में हमारे पास सिर्फ तीन बटा दस बचेगा अगर हम बात करें लेटर की जो वरियेवल्स हैं यहां पर एक आई स्कॉयर है और यहां पर अगर आप देखो भाई पूरा कंप्लिटली तो यह एक पाउर फाइफ है और यह वन है यानि वन और यह क् सरफ कितना है दो उपर दो कईल गाते नीचे दो है कम होगा । I could Evie viola फिवर यहां पर फिवर clamu बचेगा है यहां पर पांच गात है तो बीका गात 11 होगा और 11 में से यहां पर एक module यहां कितना अगया दस कॉर रास diffic अगर कोई दिखाते हो जाएंगी साथ मैं से तीन कम हो जाएगा तो वच्छेगा फोर यह आपका हो गया फाइनल अंसर कितना आसान था ना कितना सिंपल देखने में कितना भयानक है तो डियरी स्टूडेंट आज की कला से ही पर खतम होती आपने देखा नौ मिनिट में आपने कितने कु सीचिंट मिलेगा एक फिर से आपको कोटी कोटी धन्यवाद मिलते हैं आफे नेक्स्ट कलास में हां चलते चलते एक बात और बता दें अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्षन में कमेंट जरूर करें कमेंट करेंगे तो आपको reply मिलेगा कर चलिए इसक्